डोसा ले लो डोसा, मजेदार डोसा।
अरे रुको बुड्ढे, अबे वो बहरे, तू सुनता क्यों नहीं है? अबे साले सुनाई नहीं दे रहा क्या है?
अब, अब हाँ माफ करना बाबूजी, मैंने सुना नहीं। वो क्या है ना, मेरा भी बिल्कुल आपके जितना बड़ा बेटा है, लेकिन पिछले पांच दिनों से वो बीमार है, इसलिए ध्यान वहीं था।
ए, छी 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 छी, फिर तो तू अपनी ये संक्रमित दुकान ना कहीं और जाकर लगा, बीमारी फैलाने हमारे इलाके में मत आया कर, समझा?
नहीं नहीं बाबूजी, मैं साफ सफाई का खूब ध्यान रखता हूँ। बाबूजी एक डोसा ले लो, सुबह से बिल्कुल भी कमाई नहीं हुई है।
ए तो बुड्ढे मैंने क्या ठेका ले रखा है, तेरी बोनी करवाने का है बे?
तभी वहां खड़ा पंडित ये सब सुन रहा था।
बेटा, ये तुम्हारी पिताजी की उम्र के हैं, इनसे ऐसे बदतमीजी से बात नहीं करते। ए किसने बोला ये है? बुड्ढे लोग हरामी नहीं होते? घर पर बीमार बेटा है, पता नहीं न जाने कैसे कैसे हाथ लगाकर ये संक्रमित डोसा बेच रहा होगा। और वैसे भी जब इन गरीबों से अपने बच्चे संभलते नहीं है, उनका इलाज नहीं हो पाता, तो इतने पिल्ले पैदा ही क्यों कर लेते हैं? मूर्ख, क्या यही सिखाया है तेरे माँ बाप ने?
अब चलिए पंडित जी, इसके मुंह मत लगिए। ऐसे बेकार लोगों के मुंह लगना मतलब अपनी ही जुबान गंदी करना।
ये कहकर वो वहां से चले जाते हैं। लेकिन ये सब सुनकर रंजन को बहुत बुरा लगता है और वो अपने गुंडों से कहकर उसकी खूब पिटाई करवाता है, जिससे मदन को काफी चोट आती है। पंडित उसे जल्दी से अस्पताल ले जाता है। मदन के घर वाले भी वहां पहुंच जाते हैं। डॉक्टर इलाज के लिए पचास हजार का खर्च बताते हैं। ये सुनकर मदन लाल की पत्नी गांव के जमींदार के यहाँ जाती है और उससे कुछ पैसे उधार मांगती है।
ठीक है, ले जा पैसे, बदले में अपने घर के कागज मेरे पास गिरवी रखवा दे।
रमा जल्दी से कागज लेकर आती है और बदले में एक लाख रुपए लेकर अस्पताल जाती है। वहां उसका बीस साल का बेटा विनय भी आया होता है। उसकी तबीयत भी ज्यादा खराब होती है। रमा उन पैसों से दोनों का इलाज करवाती है। ऐसे ही समय बीतता है। एक महीने तक तो रमा बचे हुए पैसों से घर का खर्चा चलाती है, लेकिन अब घर में पैसों की तंगी होने लगती है। एक रोज जमींदार उनके घर आता है।
चलो भाई रमा, अपना बोरिया बिस्तर उठाओ और निकलो इन सबको लेकर यहां से।
लेकिन क्यों जमींदार साहब, ये घर तो हमने गिरवी रखा है।
गिरवी नहीं रखा, मुझे बेचा है पूरे एक लाख में। ये देख कागज।
कमीने, गिरवी के नाम पर तूने घर ही खरीद लिया। जमींदार उनको घर से निकाल देता है।
तभी वो पंडित वहाँ आ जाता है और उन सबको अपने साथ अपने घर ले जाता है। अब विनय पूरी तरह से ठीक हो चुका था, इसलिए घर खर्च चलाने के लिए अपने पिता के डोसे का ठेला निकालता है और मसाला डोसा अपने नए अंदाज में बेचना शुरू कर देता है।
आओ आओ भाई भाभी आओ, चाचा चाची आओ, गर्मा गर्म मजेदार डोसा खाओ।
लेकिन दिन भर में उसके सिर्फ चार डोसे ही बिक पाते हैं। शाम को उदास मन से विनय घर की ओर आता है, फिर बाहर आंगन में लगे बरगद के पेड़ के नीचे ठेला लेकर खड़ा हो जाता है और खुद से कहता है,
मेरी तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, घर कैसे चलेगा? बाप घर पर अपाहिज पड़ा है, बहन ब्याने लायक हो गई है और मैं घर का जवान लड़का अपने परिवार के लिए कुछ भी नहीं कर पा रहा। इससे तो अच्छा होगा मैं फांसी लगाकर मर जाऊं।
वो उस बरगद के पेड़ की शाखाओं से फांसी लगाने ही वाला होता है कि तभी उस पेड़ में से जंगल देवी प्रकट होती हैं। तुम्हें क्या लगता है विनय, तुम्हारी मौत से क्या तुम्हारा परिवार खुशहाल हो जाएगा?
कौन है आप?
मैं जंगल देवी हूँ। विनय, तुम्हारे बाबा ने तो कितने वर्षों तक मेहनत करके तुम्हें पाला पोसा है और तुम एक ही दिन में हार मान गए। ये लो, ये जादुई कड़ी पत्ते और सांभर का मसाला, इसे कल से अपने सांभर में डाल देना। और ये रहे जादुई डोसे बनाने का सामान, फिर देखना क्या जादू होता है।
जय हो जंगल देवी की, जय हो।
जंगल देवी वहां से अदृश्य हो जाती हैं। विनय खुशी खुशी वो करी पत्ते लेकर घर आ जाता है और अगली सुबह उस करी पत्ते और सांभर मसाले में सांभर बनाता है और उस जादुई सामान से वो डोसा बनाने लगते हैं, जिससे उसकी बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। वो ठेला लेकर बाजार जाता है। उसके मसाले की खुशबू से लोग दूर दूर से उसके पास खींचे चले आते हैं।
आहा, क्या शानदार खुशबू आ रही है भाई। आ, भाई लगाना तो एक सांभर डोसा।
जी बस अभी लगाता हूँ।
उसके बाद विनय जैसे ही वो सांभर डोसा ग्राहकों को देता है तो एक के बाद एक उसके पास ग्राहकों की लाइन लग जाती है।
वाह भाई वाह, क्या स्वाद है इसमें तो। हम्म, ऐसा कर, मेरे लिए चार डोसे पैक कर दे हैं? और मेरे लिए छह डोसे।
विनय का बनाया हुआ जादुई डोसा लोगों को बड़ा पसंद आता है। कुछ ही दिनों में उसके जादुई डोसे के चर्चे दूर दूर तक होते हैं। उसके जादुई डोसे खाकर लोगों के रोग भी दूर होने लगे। यहाँ तक कि उसने वो जादुई डोसा अपने अपाहिज पिता को खिलाया तो वो भी पूरी तरह ठीक हो गए और अपने पैरों पर खड़े हो गए।
अरे वाह, ये तो कमाल हो गया, मैं पूरी तरह ठीक हो गया। सचमुच ये तो कोई जादुई डोसा है।
अब आसपास के गांव के लोग भी उसके पास डोसा खाने आते और कमाल की बात तो ये थी कि वो जादुई डोसे का सामान तो कभी खत्म ही नहीं होता। कुछ ही दिनों में उसके पास खूब सारे पैसे आ जाते हैं। अब वो शहर में अपना एक बड़ा सा जादुई डोसा के नाम से होटल खोल लेता है, जिसमें वो जादुई डोसा बनाकर बेचता है। उधर गांव में चंबल के डाकू जमींदार के घर डकैती डालते हैं और उसका सब कुछ छीन लेते हैं, जिससे अब वो काफी गरीब हो जाता है।
फिर शहर में एक रोज एक लड़का बहुत ही बुरी हालत में काम मांगने विनय के होटल में आता है। मदन और विनय जब उसे देखते हैं तो वो हैरान रह जाते हैं, क्योंकि वो लड़का और कोई नहीं बल्कि रंजन होता है। उसके पिता का काम छूट चुका था और अब वो काफ़ी गरीब हो गए थे। वो मदन से अपने किए की माफ़ी माँगता है। विनय और मदन अब उसको माफ़ कर देते हैं और अपने यहाँ नौकरी दे देता है। कुछ दिनों बाद विनय शहर के एक बड़े घराने में अपनी बहन की धूमधाम से शादी करवा देता है। शीतल फ़ोन पर बात करते हुए रोए जा रही थी। उधर से उसकी माँ उसे समझाते हुए चुप करवा रही थी। मम्मी, मेरे काले रंग के लिए यहाँ सब मुझे ताने देते हैं। इसमें मेरी क्या गलती है अगर मैं काले रंग की हूँ? क्या काले रंग के लोग इंसान नहीं होते? अब तो बहुत मन खराब होता है मम्मी, मुझे आपकी बहुत याद आ रही है, मैं बहुत परेशान हूँ। रो मत बेटी, सब ठीक हो जाएगा। एक दिन तेरे ससुराल वालों को तेरी अच्छाई का एहसास ज़रूर होगा। शीतल फ़ोन रख देती है और कमरे से बाहर आकर रसोई के कामों में लग जाती है। मम्मी जी, रसोई में मसाले खत्म हो गए हैं। आपके घुटनों में दर्द है और मैं जा नहीं सकती, मैंने मशीन लगाई है, कपड़े धोने लगी हूँ। अरे तो ये शीतल क्या कर रही है? इसे भेज दे मसाले लेने के लिए। वैसे भी इसकी काली शक्ल देख देख कर दिमाग और खराब होता है। थोड़ी देर घर से बाहर रहेगी तो घर में उजाला रहेगा। शीतल, जाओ बाज़ार से रसोई के सारे मसाले खरीद लाओ। एक भी मसाला छूटना नहीं चाहिए। मैंने लिस्ट में सारे मसाले लिख दिए हैं। जी भाभी, मैं ले आती हूँ। हमारी ही किस्मत फूटी थी जो ऐसी काली बहू मिली। कोई ऐसा मसाला भी ढूंढ लाना जिसे खाने से तेरा रंग गोरा हो जाए। शीतल अपनी सास की बातें सुनकर चुप रहती है, क्योंकि ये सब वो रोज़ाना ही सुनती थी। शीतल बाज़ार तो चली जाती है, पर उस दिन बाज़ार बंद था। भैया, ये राशन की दुकानें क्यों बंद हैं?
बहन जी, सोमवार सारी दुकानें बंद रहती हैं।
अरे, आज तो सोमवार है, मुझे तो ध्यान ही नहीं रहा। शीतल को तो ध्यान नहीं रहा, पर उसकी जेठानी और सास को ये बात अच्छे से पता थी। मम्मी जी, हमने अच्छा किया, आज सोमवार की छुट्टी होती है। वो बेचारी शीतल बाज़ार में मसाले की दुकान ढूंढ रही होगी। आप शीतल को तंग करने का कोई मौका नहीं छोड़ते हो। छोड़ना भी नहीं है, मैं तो सच में उससे बहुत नफरत करती हूँ। घूमती रहने दो धूप में बाज़ार में, जब खाली हाथ लौट कर आएगी तो अच्छे से सुना देंगे। शीतल बहुत परेशान थी। बाज़ार में मसाले की कोई भी दुकान नहीं खुली थी। शीतल घूमती रही। दोपहर में धूप बहुत तेज हो गई थी। शीतल को बहुत प्यास भी लगी थी। वो एक दुकान से पानी खरीदने जाने लगी तो उसने सड़क के किनारे एक बूढ़ी औरत को बेहोश देखा। हे भगवान, ये कौन है? बेचारी लगता है धूप से बेहोश हो गई है। मैं भैया से पानी खरीद कर लाती हूँ। भैया जरा एक बोतल पानी देना।
शीतल पानी की बोतल लेकर उस औरत के पास जाती है और उसके मुंह पर थोड़े से पानी के छींटे डालती है। औरत होश में आ जाती है। शुक्रिया बेटी, तुम्हें देखकर बहुत अच्छा लगा। तुमने मेरी मदद की। आज के जमाने में कौन किसी की परवाह करता है। बेटी, एक काम और कर दो, कुछ दूरी पर मेरा घर है, मुझे वहां तक छोड़ दो, बहुत कमजोरी महसूस हो रही है। क्यों नहीं दादी माँ, जरूर चलिए। शीतल उन बूढ़ी औरत को उनके घर तक छोड़ देती है। बातों बातों में शीतल अपने बारे में बात करती है। बेटी, मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ कि किसी जमाने में मैं एक मशहूर जादूगरनी थी। अब उम्र के साथ मैंने जादू करना छोड़ दिया है, पर मैं तुम्हारी मदद जरूर करूंगी। बेटी, मैं तुम्हें जादुई मसाले दूंगी। उन मसालों के इस्तेमाल करने से घर पर सभी लोगों का व्यवहार तुम्हारे लिए अच्छा हो जाएगा। सब तुमसे बहुत प्यार से बात करेंगे और सब ये भूल जाएंगे कि तुम्हारा रंग काला है। इससे तुम्हारी जिंदगी में खुशियां आ जाएंगी। पर एक बात का ख्याल रखना बेटी, ये मसाले हमेशा जादुई रहेंगे, पर हर रविवार की रात इन मसालों का जादू काम नहीं करेगा। इसलिए तुम्हें बहुत सावधानी रखनी है। तुम्हें उस रात किसी के भी सामने नहीं जाना, नहीं तो फिर से सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। उसके बाद ये मसाले अपना जादू नहीं दिखा पाएंगे। मैं ध्यान रखूंगी दादी माँ, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मेरी सारी चिंता दूर कर दी। शीतल वो जादुई मसाले लेकर घर आ जाती है। मसाले इतने सुगंधित थे कि उसकी सास और जेठानी कुछ बोल ही नहीं पाए। उस दिन सब्जी में वही मसाले इस्तेमाल हुए और जादुई मसालों ने अपना काम करना शुरू कर दिया। वाह, क्या सब्जी बनाई है शीतल बहू। चलो अब तुम भी बैठकर खा लो, सुबह से काम में लगी हुई थी, सारे सामान भी खरीद कर लाई हो घर के लिए। हाँ हाँ, बाकी की रोटियां मैं बना लेती हूँ, तुम भी बैठो और सबके साथ खाओ। शीतल हैरान रह गई। जादुई मसाले के जादू की वजह से उसकी सास और जेठानी उससे खूब प्यार से बात करने लगी। तीन चार दिन तक ऐसे ही रहा, पर जब संडे आया तो शीतल को चिंता हो गई। आज तो संडे है, आज रात मुझे बहुत ध्यान देना है, ऐसा ना हो कि किसी को पता चल जाए, मैं कमरे में ही रहूंगी।
शीतल, मैं और बड़े भैया रात को शादी में जा रहे हैं। हम सुबह तक लौटेंगे तो माँ का ख्याल रखना।
हाँ हाँ, आप चिंता मत करो। चलो अच्छा है, आज रात ये और भैया शादी में जा रहे हैं, मैं चुप करके सो जाऊंगी, किसी को पता नहीं चलेगा और कल सब कुछ फिर से ठीक हो जाएगा। शीतल को तसल्ली थी कि रवि और उसके जेठ दोनों शादी में चले गए हैं। शीतल ने सोचा वो अपने कमरे की कुंडी लगाकर सो जाएगी ताकि रविवार की रात आराम से निकल जाए। पर अचानक शीतल की सास अपने कमरे में से आवाज लगाने लगी, कविता बहू, जल्दी आओ, मेरी सांस घुट रही है। सास की आवाज़ शीतल ने भी सुन ली थी। वो भी जेठानी के साथ अपनी सास के कमरे में जाती है। सास की तबीयत बहुत ज़्यादा खराब हो चुकी थी। शीतल को याद ही नहीं रहा कि मसालों का असर खत्म हो चुका है। मम्मी जी, चिंता मत करो, हम आपको अभी डॉक्टर के पास ले चलते हैं। ये लो, कर लो बात, जैसी शक्ल वैसी अकल। अरे इतनी रात में कोई ऑटो रिक्शा नहीं मिलेगा, ना ही कोई गाड़ी मिलेगी। भाभी, कार तो घर पर खड़ी है ना, हम अपनी कार से ले चलते हैं। हमें कार चलानी थोड़ी आती है, ये दोनों भाई भी घर पर नहीं है। भाभी, मुझे ड्राइविंग आती है, आप टेंशन मत लो। चलिए मम्मी जी, मैं आपको डॉक्टर के पास ले चलती हूँ। शीतल ने बिना देर किए अपनी सास को कार में लिटाया और कार चलाकर अस्पताल ले गई। समय पर इलाज मिलने से सास की तबीयत में सुधार हो गया। पर ये क्या, मसालों का असर तो हट चुका था, फिर भी सास आज अपनी बहू शीतल की तारीफ़ कर रही थी। मुझे माफ़ कर दो बहू, मैंने हमेशा तुम्हारे काले रंग का मज़ाक उड़ाया, पर तुम तो सर्वगुण संपन्न हो। ये बात मुझे कल पता चल गई कि तुम हमारे लिए कितना सोचती हो। हम तुम्हें कितने ताने देते हैं, फिर भी तुम हमारी भलाई देखती हो। कविता, अपनी देवरानी से अब गलत बात मत करना, शीतल बहुत अच्छी है। हाँ मम्मी जी, अब नहीं करेंगे। शीतल, I am sorry, अब हम तुम्हारे काले रंग के लिए तुम्हें कभी ताना नहीं देंगे। शीतल खुश थी कि भले ही जादुई मसालों का असर खत्म हो गया, पर मुसीबत के समय अपनों के काम आकर शीतल ने सबका दिल जीत लिया।